आज आ रहा है लुट्फ उठाय रोजमारा की जिन्दगी का पर लुट्फ उठाय रोजमारा की जिन्दगे का कि मैं फिल में खुशामदीद आपके आने पर मैं खुश हूँ आपके जो भी हालात हों आपकी जो भी जो भी दुश्वारियां हों एक नुस्का है जो आपको कामियाब बना सकता है और वो है कलाम-े-लही अक्सर लोगों को कलाम-े-लही की तासिर का अंदाजा नहीं है येशु ने कहा है कि अगर तुम मेरी किताब को पढ़ते रहोगे तब तुम पर हकीकत जाहिर होगी और हकीकत तुमें बेनियास बनाएगी मेरा पस्मनजर बहुती बहुती बेहुदा रहा है और मेरी जिन्दगी में हर तरह की उलजने थी जिन से मुझे निबटना पड़ा मगर सच ये है कि कलाम इलाही की बदालत मेरी जिन्दगी में तबदीली आई मगर ये तबदीली रातो रात नहीं आई थी इसलिए मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आप खुदा के उसलों पर अमल करते रहेंगे तो इसके खलकी कुवत से आपको निजात और दुखों से चुटकारा मिले गए एक और बात जो मुझे मुझे मालूम हुई है वो ये कि हम उसके कलाम को बावाजे बुलंद लेकिन जब मैंने खुदा के कलाम को पढ़ना शुरू किया तब आमुस तीन तीन में मिला बाइबल में कहा गया है हम ख्याली के बगएर दोनों साथ साथ कैसे चल सकते हैं इस तरह बताया गया है कि एक लाफ करने पर लोग खुदा के साथ कैसे चल सकते हैं मैं यकिनन खु जिन्दगी का बहुत अच्छा खाका तयार किया आपको मालूम है कि खुदा के पास आपकी जिन्दगी का भी अच्छा मनसूबा है मगर इसके लिए आपको खुदा से इत्फाक करने का एक तरीका है कि उसके कौल को गाएं यह नहीं हो सकता कि हम सिर्फ अपना दुखड़ा दूसरे लोगों की तरह रोएं हमें खुदा के कलाम की दो धरी तलवार को अपने मूँ से इस्तेमाल करना सीखना होगा लुका चार में एक मौके का जिक्र है जब शैतान येशु को तरगीब देता है और जुट बोलता है वो उनको तरह तरह की बातें बताता है और चार अ ये शुखुद पहाड पर थे और ये बातें अपने दिमाग में सुन रहे थे क्योंकि दुश्मन उनसे जुट बोल रहा था तब उन्होंने अपने जबान खोली और दुश्मन को जवाब दिया और उसे जेर कर दिया अगले दो दिनों में हम आप से मूँ के बारे में पास से करनी चाहिए मेरा तरज अमल अरसे तक मनफी था मैं मनफी तरीके से सोचती थी हर काम मनफी तरीके से करती थी और खुदा ने मुझे मनफी रुजहान से निकाला अपने इसलाह कर लेने पर भी वो मुझे मज़े मजबित रहने की तालिम देता रहता था कुछ देर बाद में आपको इस सलसिले की और तफसील बताऊंगे लेकिन जैसा कि मैंने कहा अक्सर लोगों की भीड पर जोर जोर से कलाम इलाही पढ़ने का कितना असर होता है उसका सही अंदाजा हम नहीं लगाते एक बहुत ही पूर तासिर साइफा है इमसाल जिसके अठ्राइग किस म ही पलट गए तो जाएए मत और इस औरत की कहानी सुनिये मैंने अपने वालित की शकल तक नहीं देखी थी क्योंकि जब मैं एक साल की थी तभी माबाप में तलाक हो गई थी मैं जब दूसरे दरजे में थी तब मेरी मा को कई किसमती बिमारी हो गई थी उनके बहुत से बॉइफरेंट्स हुआ करते थे उन लोगों ने कई बार मेरी जिनसी इसते साल भी किया था मेरे शोहर कुछ गलत धंदे में पड़े हुए थे उन्होंने किसी के चेह गायब किया और फ्रॉट करके पांच सो डॉलर से ज्यादा रकम निकाल ली मैंने भी उसके नीचे दस्तागत करके अपना क्रेडिट में मुनाफ़ा किया था इसलिए इस जुर्म में मुझे भी पकड़ा गया था मैलनी को आठ साल की सजाय कैद देकर तैने सी में नेरिव ले की जनाना कैद खाने में भेज़ दिया गया था मगर धाए साल की सजा काटने के बाद जन्वरी 2000 में उन्हें पैरॉल पर छोड़ दिया गया था पैद खाने में ही उनकी मुलाका जॉयस मायर मिनिस्टरीस के उन रजाकारों से हो गई थी जो कैदियों को मसीह अकीदे की तालिम देने वहां जाया करते थे वे लोग जॉयस मायर की किताबे भी बाटते थे इसके बाद ही मैलन की जिन्दगी का नया दौर शिरू हुआ किताबों के बस्ते में इफ नौर फॉर दा ग्रेस ऑफ गॉड नाम की भी एक किताब थी उस वक्त मैं शायद खुदा से दूर थी क्योंकि मैं जिमेदारी से भागती थी जिन्दगी में जो कुछ हुआ उसका जिमेदार मैं दूसरों को ठहराती थी मगर इस किताब को पढ़ने के बाद मैं बाइबल पाबंदी से पढ़ने लगी सहरे पांच बजे रोजाना जॉयस को टीवी पर देख थी आकसर लोग पुछते इसमें अपना वक्त बर्बाद करने का तुम्हें कभी अफसोस होता है मैं कहते थी नहीं पैरोल पर छुटने के कुछ ही दिनों बाद मैलन ने जॉयस मायर मिनिस्टरिस से एक सीड़ी मंगवाई जिसके साथ उन्हें गुलाबी रंकी एक चोटी से किताब भी मिली जो बड़ी जबदस थी चाहस को टीवी पर सुनकर मुझे लगा कि सिर्फ गलत बात कहने से बाज आना काफी नहीं बलकि सही बोलना भी पड़ेगा इस किताब के मिलने के बाद मैंने यही किया जेल में आने के बाद मुझे यही डर खाया जाता था कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते होंगे मैं हमेशा फिक्र में रहती थी इस किताब में भी यह बयान किया गया है मुझे सर्फ लोगों के सोचने की ही नहीं बलकि इसकी भी फिक्र थी कि मैं करूंगी क्या नौकरी मिली तो वश्किल थी जेल में जाने वालों को लोग अच्छी नजर से नहीं देखते हैं जब मैलनी में अकी ददन खुदा के कलाम को पढ़ना शुरू किया तो उसकी जिन्दगी में तब्दिली आने लगी उसके अंदर एत्मात पैदा हुआ कि इस्सू के नजदिक उसकी क्या हैसियत है वे दोबारा शादी करके खुश है दे सिक्रेट पावर ओफ स्पेकिंग गॉर्ड में दर्स सहायक के जरी मेरी जिन्दगी में इंकलाब आ गया है क्योंकि खुदा के कलाम में जान है खुदा के बगए सही जिन्दगी नहीं मिल सकती अब मैं घर ही में दो बिजनस करती हूँ मेरे प्यारे प्यारे बच्चे हैं जिनके साथ रहने में मुझे खुश ही मिलती है खुदा ने रहिए मुझे नए जिन्दगी दी है, अब मुझे कोई फिक्र नहीं है, अब कोई डर नहीं है, अब कोई तरह दुद नहीं है मेरी जबान से यही निकलता है, देते जायिये, खुदा के पास मेरे लिए जो भी है, उसके लिए मैं तैयार हूँ मुझे यकिन है कि मेलेनी का बेयान आपने दिल्चस्पी से सुना होगा आज वो मेरे साथ स्टूडियो में है मेलेनी खुशामदीद शो में आने का शुक्रिया मैं खुश हूँ यहां कर आप टेने से की हैं तो क्या आज आप से मुझे दखी नहीं जिम्में बात करी होगी मेरे जबान में तुम्हारी जबान अच्छी बात है ऐसा महसूस हो रहा है कि आपको बड़ी सक्तिया जहलनी पड़ी मगर अक्से मुश्किलात को आपने सर कर लिया है यह बताये कि येशू को आपने निजात दहिंदा कब माना सच पुछिये तो उन्हें अपना निजात देने वाला उस वक्त तस्लिम कर लिया था जब मैं स्कूल की बच्ची थी मेरी जिन्दगी कलीसिया में ही गुजरी मेरी दादी हर अफते ले जाती थी मगर मैं दूर होती गई मैं शक्सियात को सुनने से ज़ा करने पर यकिन करती थी मतलब ये कि येशू से जाते वास्ता पैदा करने से ज़्यादा आपको चर्च के खायदे कानून मानने पड़ते थे जैना जी ऐसा ही था और ना खिले जेल में आपके रजाकर आए और किताबों का बस्ता पेश किया तो मैं सोचनी लगी जो शक्स इतना ख्याल रखे उसे सुनना चाहिए इसलिए मैं सुनने जाने लगी उन लोगों ने हम पर ने दबाव डालने की कोशिश की और ना हम लोगों से बात करने की जरूरत समझी ताहम उन लोगों ने हमें कैत खाने के नंबर से नहीं बलकि आदमी की तरह जाना अच्छा है खुब उस थेले में आपको कोई किताब मिली और उस किताब का उन्वान क्या था अच्छी किताब है ना इसमें बताया गया है कि हमें किस तरह हर चीज़ की तकलीद नहीं करनी है इसमें सिर्फ कानून और जापतों को नहीं बलकि येशु के वास्ते से खुदा से तालुक पैदा करने को कहा गया है तब ही रूह खुद्स हमें खुदा के कहे को करने की तव्फीक देता है और जाड़ की छुद पर फक्र करते रहना कि हम कुछ कर रहें आज कला में इलाही को जबान से आदा करनी के नहीं पर बात करें गे इसलिए इस मसले के मश्बत रुख पर बात करने से पहले मैं आपसे एक सवाल करूँगी क्या आप अपने गुसरे वक्त में बहुत मन्फी बातें किया करते थी हम इस बारे में जाना चाहेंगे मैं किसी गिंती में नहीं थी कोई मुझसे अच्छी तरह पेश नहीं आता था मैं हमेशा गार में छिपी रहती थी कोई भी मेरा साथ पसंद नहीं करता बस यही कुछ कहती और कुछ हाँ और भी बहुत कुछ बच्पन में मेरा जिन्सी इस्तिसाल हुआ था और आपके बयान में भी सुनने में आया कि आपके साथ भी कुछ जिन्सी बेहुद्या हुई थी मेरा ख्याल है कि लोगों के साथ कभी भी किसी भी तरह का इस्तिसाल होते रहता है जरूरी नहीं कि जिंसी ही हो अजदवा जी रिष्टे में भी ठुकराया जाता है तब सब कुछ हम अपने सर ले लेते हैं हम सोचते हैं कि मेरा कसूर है मेरा कसूर है मेरी गलती है मुझे क्या हो गया है क्या आपने कभी ऐसा सोचा जी हाँ असा थी अपने को इल्जाम भी देती थी सब कुछ मैं अपने पर लेती जबकि खुसर दूसरों का होता था अगर मेरा जिनसी इस्तेहाल नहीं होता तो मैं ऐसा नहीं करती मगर मैंने उस शक्सिस शादी नहीं की होती तो कानून के गिरफ्त में नहीं आती पता है चाहे किसी और की वज़े से हमें जिन्दगी में तकलीफ पहुंची हो एक बात जो खुदा ने मुझे बताई है तुम पर जो बीती उसकी वज़े से तुम्हारा ये हाल हो सकता है लेकिं तुम्हें उसे बहाना बना कर इसी हाल में नहीं रहना है ये बहुत ही एहम बात है ये शो की मारफ़त जब आपका खुदा से हकी की रिष्टा जोड़ा और आपने खुदा की किताब पढ़ना शुरू किया तब क्या तब क्या हुआ था आप हमें बताईए हम जानना चाहेंगे उसने मुझे सच्चाई की बहुत तालिम दी सच्चाई की तालिम आच तक जारी है उसका कलाम हकीकत है जो माद्दी शकल इक्तियार करके हमारे अंदर रहता है ये अलफ़ाज ये शु के है ये शुने कहा है मैं रास्ता हकीकत और जिन्दगी हूँ मिरे खयाल में ये एक त तैयार किया है, मेरे ख्याल में आपको हर इस मरहले से गुजरना पड़ता है, क्योंकि खुदा ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें बचाओंगा फिर बाकी जिन्दगी तुमसे कोई हिसाब किताब नहीं करूंगा, खुदा का एक तरीका है, जिस से उसने यकिने मुझे भी गुज चयांगे, ये तो मुझे ये तुम्हें वो करेंगे, मगर आपको बहुत सारी सचाईयों का सामना भी करना पड़ेगा, मगर ये किसी और शक्स की सचाईय नहीं होगी, जो आपकी मदद करेगी, या आपकी अच्छी जिन्दगी फराम करेगे, ये आपकी अपनी सचाईय हो तो इसलिए कि वो हमें चाहता है जो लोग इस तरीके को समझते हैं और मानते हैं उनसे बात करने में लुटवाता है वरना बहुत से लोगों को तरीफे की समझ नहीं होती है और इस पर वो समझते हैं कि एक आद बार खुदाई असलों को समझ लें और एक दो बार उस पर अमल कर ले तो नईया पार लगेगी इसके लिए खुच सपूर्दगी की जरूरत है ना जी मैं वाँ गई और मैंने वे सब किया जब मैं बचा ली गई तो मैंने सोचा वू हू कुछ अच्छा होने वाला है मेरी जिन्दगी में ठेहरा हो आने वाला है लेकिन हर काम इस तरह नहीं करें और खरे उत्रे ताकि जिन्दगी में तब्दिली आए ये बिताए है कि मेरी किताब The Secret Power of Speaking God's Word का आप पर क्या असर हुआ गरचे ये एक छोटी सी किताब है मगर मैं समझती हूँ खासी पूर तासिर है आपकी जिन्दगी पर इसका क्या असर पड़ा मेरे पास बहुत वक्त था बहुत सारे सहीफों से में वाकिफ थी मगर ज्यादातर याद नहीं थे इसलिए मुझे ढून डूर कर निकालना पड़ता था इनको किस्मों में बाट कर देने से मुझे फॉरण मलतुबा सहीफा मिल जाता था मुझे असल मुझे असल मुझे थी तो आदमियों का डर था क्योंकि मैं उनकी मनजूरी से बंदे हुई थी लेकिन ये किताब और इसमें सहीफों के जरिये खुदा के कॉल को इस तरह पेश किया गया है कि इन्हें अपनी जिन्दगी पर लागू कर सकती थी और वही मैं करत रही हूं जोर से पढ़ती हूं और इससे सच मुझे मदद मिली इससे मुझे मदद मिली सही उन चीजों का पता लगाने में जिनकी मुझे जरूरत थी अगर आप अपना मूँ खोल कर कुछ कहने जा रहे हैं जो आपको नहीं कहकर कुछ अच्छी बात कहने चाहिए तो मैं फॉरण निशानी लगाती थी उस पर ताकि मैं ऐसा ना करूँ थी हूं कोई लोगों को यह समझना चाहिए कि हमारा एक दुश्मन है और वह है शैतान वह हमसे नफरत करता है वह में घारत करना चाहता है वह नहीं चाहता कि हम को तरक्की करें बाइबल ने कोरिंथियों के 10-10-4-5 में बताया है कि हमारे पास हत्यार भी है मगर ये दुन्यावी हत्यारों की तरह नहीं आप तलवार खीच कर शैतान को घायल नहीं कर सकते हाँ जब हम खुदा के कलाम को जोर से पढ़ते हैं तो ये शैतान के लिए तलवार का काम करता है इसी से वो हारता है इसी से को दूर भागता है और इसी से वो धेर होता है और साथ ही हमारी हिम्मत भी बढ़ती है आप महसूस करते होंगे कि जब आप कलाम इलहाई बहावास पढ़ते हैं तब रूहानी कैफियत से आप सरशार हो उठते हैं जी होता है मैं एक तरफा ही सोचती मैं कोई मजबत बात न वहाँ नहीं थे बलकि ज्यादा सही बात ये है कि माबाप दोनों ने मुझे छोड़ दिया था तब खुदा का सहारा मिला और उसमें मुझे गोद ले लिया इन हकीकतों और मनफी जजबात का असल हकीकत से टकरा होता और आपको एक बार हकीकत मालूम हो जाए और उस पर आ ही जिन्दगी मिली है उसकी मुझे बहुत खुशी है प्रोग्राम में आने के लिए शुक्रिया मुझे मौका देने का शुक्रिया ला जवाब रहा आप पर खुदा का फजल हो अभी हम लग चोटा सा वक्षा लेंगे और वापस आकर बताएंगे कि जिन्दगी में किस तर पर रुकिएगा और कहिमत जाईएगा हमारा प्रोग्राम देखते रहिए दोबारा खुशाम देद आज हम लोग बात करेंगे कि हमारी बातों की क्या तासिर होती है मेरा ख्याल है कि इस से लोगों को अच्छी तरह समझ में आएगा कि हमारी रोजमरा के जिन्दगी पर खुदा के कलाम का किस तरह अतलाफ होता है मैं नहीं जानते कि इस वक्त आपके जिन्दगी में क्या हो रहा है मुम्किन है कि आप मायूसी और बेचारगी के शिकार हो और मसायल की कसरत आप पर हावी हो और आपको इस से निकलने की उमीद नहों मगर सच ये है कि आप अपने मस्तगबिल को नतीजा खेज बना सकते हैं बस आपको ये सीखना होगा कि खुदा आपके जिन्दगी के बारे में जो कहता है वो आपको किस तरह इजहार करना चाहिए आपके लिए जरूरी है कि आपक Speaking God's Word में जो मालूमात हैं उनके बारे में वो क्या महसूस करते हैं मेरा ख्याल है कि हर कोई तह की कोई बात जाना चाहता है कुछ बातों में आप से बाटना चाहती हूं कि इनसे आपको बिला शुभा मदद मिलेगी इसलिए इस किताब के बारे में लोगों की राय से इस्ति अफादा केजिए और देखते रही है मैं नहीं समझती कि कोई भी शक्स इसकी खुबियों का सही अंदाजा लगा पाएगा मेरे लिए तो ये काया पलड़ देने वाली चीज है दे सीक्रेट पावर ऑफ स्पिकिंग गॉर्ड वर्ड ने मुझे बुलंदी अता कर दी है उस अबिस्तर में सरहाने रखती हूँ मुझे पता होता है कि ये कहा है खुदा की सोच के मताबिक अपनी सोच को ढालने के लिए ये किताब फौरी और आसान वसीला है मेरा अपना बिजनस है और अकेली माह हूँ और दूद की एक बिमारी से चूज रही हूँ मैं देख रही और मेरी जिन्दगी में मजबची से आने वाली है ये बहुत ही पुस्तासीर है जब मैं महसुस करती हूँ कि खुदा के वे कलमाग जो मुझे फौरी चाहिए तो वे किसी खास मौके पर याद नहीं आते तो उस चोटी गुलाबी किताब से रजू करती हूँ ये बेश किमत किताब है ये मुझे पता था कि आज बहुत सारे काम निप्टाने हैं ये मुख्तलिफ नौयेत की काम थे खुद को याद दिलाने के लिए कि मुझे पर खुदा का फैस पहुंच रहा है मैंने अपनी ही किताब के फजल वाले सईफे का आवाजे बुलंद पढ़ना शुरू कर दिया इस मैं चाहूंगी कि आप इसे ध्यान से सुनिये इसमें लिखा है कि मेरे ख्यालात के लिए तुम्हारे ख्यालात नहीं है और ना तुम्हारा तरीका मेरा तरीका है खुदा का कहना है हमें बेहद खुश होना चाहिए इस बात पर कि खुदा के ख्यालात हमसे बहुत अफजल ह आयत 9 में लिखा है क्योंकि आसमान जमीन से ज्यादा बुलंद है इसी तरह हमारे तरीके तुम्हारे तरीके से बुलंद है और मेरे ख्यालात तुम्हारे ख्यालात से आला है कलाम इलाही बाइबल में जो मेरे हाथ में है यकीनां खुदा के ख्यालात रक्म है इसलिए हमें खुछ से पूछना चाहिए कि मेरे जहन में जो ख्यालात आते हैं वो मेरे हैं या वो ख्यालात शैतान के हैं जो उसने मेरे दिमाग में दाखिल करने की कोशिश की है तो खुद खुदा के ख्यालात मेरे ख्यालात से बहतर हैं और उसके ख्यालात मेरे ख्यालातों से बुलंद हैं। जमीन को सेराब करती है और उसकी शादानी का सबब होती है ताकि बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी मिले गोर कीजिए किसान जमीन में बीज डालता है तब बारिश और बर्फ बरस कर बीज को सेराब करती है और बीज के सेराब होने पर अंकुर फूटता है और हम फसल पाते हैं और गोर से सुनिये इसाया 55-11 इसी तरह मेरे अलफाज होंगे जो जबान से निकलते हैं ये मेरी तरह नहीं लोटते बिला फैज कोई असर पैदा किये बगैर ये बेकार नहीं जाएंगे बलकि हमारे खाईश और मकसद को पूरा करेंगे ये उस काम में मुथर साबित होगा जिसके लिए बेजा गया है असल में ये मुझे बताते हैं कि खुदा के कलाम को जोर से पढ़ने पर हकीकतन अपने अकीदे के बीच की सेराबी होती है आपको कहना चाहिए मैं खुदा पर भरोसा करता हूं कि मिरी जिन्दगी में तबदिली लाएगा अब मुझे पुछने दीजिए क्या आपकी जिन्दगी में ऐसा कुछ है जिसके कलाम इलाही को जोर से अदा करें या अबादत के जरिये या खुदा की हिदायत पर अमल करें चुकि हम लोग कलाम इलाही को बावाज अदा करने की बात करें तो ये भी कहने दीजिए कि बाज हालात के बदले जाने के लिए हम अकीदे का बीज बोते हैं जैसा मेरा बच्चा है जिसमें बदलाव की जरूरत है या अस्दवाजी जहमिला है या मुझे माले परिशानी है या मेरा कोई और तरीका है जो मसला खड़ा कर देता है या मुझे नौकरी चाहिए यह जो सूरते हाल चाहे जो भी हो यह नहीं कहना चाहिए कि यह हालात बदल जाएं इस वास्ते मैं खुदा पर यकिन रखता हूँ इसके बाद आप किसी दोस्त के साथ लंच पर जाएं और वो कहें मैं देख रहा हूं कि तुम कई महीनों से बेरोजगार हो फिर गुजर बसर कैसे हो रही है तो आप मनफी बातें बताने लगे डरता हूं कोई काम मिलेगा भी या नहीं मैं बहुत पीछे छूटता जा रहा हूं समझ में नहीं आता कि क्या है ऐसे ही वक्त में जरूरत है कलाय में इलाही के विर्द के जरिये अपने अकीदे के बीच को सींचने की जो मेरी जमी में है सिर्फ लोगो के अहसास से जिन्दगी में बहुत उलल जिना पड़ा इसलिए मैं हमेशा सोचती और जो कुछ करती वो सब मुझे गलत लगता क्या आप भी ऐसा करते हैं क्या कभी आपने या सोचने में वक्त गुजारा या जाया कि हर मामले को आप किस बुरी तरह से निपटाते हैं मैं नहीं हूँ मैं वो नहीं हूँ मुझे नहीं होना चाहिए था मुझे वो नहीं होना चाहिए था लेकिन बाइबल में जब मुझे पता चला कि सिर्फ खुदा मुझे बदल सकता है और मेरे अंदर उसका अमल जारी है और अब ये शु को मानने वालों की मजबत नहीं होती औ जिन्दगी में हजानों बार मैंने कहा होगा, हर चीज में मेरा कसूर है, मैं कुछ नहीं सही करती, सब मेरी गलती है, यकीन जानिये मैं आप ऐसा नहीं करती हूँ, क्योंकि खुदा के साथ अब मैं चल रही हूँ, आम उस तीन तीन में हैं, हम ख्याली के बगार दोनों एक सा नहीं रहा, मैं आज आप से पूछती हूँ, अपने बारे में आप क्या कहते हैं, अपने माजी की बारे में आप क्या करते हैं, आप, आपको लगता है कि माजी का आप पर हमेशा अख्यार रहेगा, बाइबल में कहा गया है, कि माजी को भुला कर आने वाली चीजों पर अपना नजाद दहिंदा तसलीम करते हैं तब हम नई मखलूक हो जाते हैं, पुरानी चीज़ें खत्म हो जाती हैं और हर चीज़ कतई नई हो जाती हैं, मैं चाहती हूं कि आप सोचें अपने और अपने जिन्दगी और अपने माजी, अपने मुस्तक्बिल और खुदा के बा सोचेंगे कि आप खुद से बात कर रहे हैं मगर खुदा कहता है कि उसके तरीके बुलंद है, हमारी तरीके बुलंद नहीं है, वो हमें अपने कलाम को उची आवाज में पढ़कर दोधारी तलवार की तरह इस्तेमाल करने को भी बताता है, क्योंकि ऐसा करके हम दुश्मन को पस्त कर सकते हैं, उसे हरा सकते हैं, मैं कलाम इलाही हमेशा आपके हाथ में देखना चाहती हूँ, क्योंकि यहां जॉइस मायर मिनिस्ट्रीज में कलाम इलाही की बड़ी एहमियत है, और मैं जानती हूँ कि जाती तोर पर इससे मैं कितना फैज्याब होई हूँ, मैं आप वाफियत हासिल करना चाहें, इस्तिमाल कर सकते हैं, मैं अक्सर लोगों से कहती हूँ, कि आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, तो डॉक्टरी की तालीम के बगएर नहीं बन सकते हैं, उसी तरह अगर आपने कामियाब इसाई बनने का फैसला किया है, तो सही इसाई के तर तोर पर मिलेगी, मुझे यकीन है, ये तालीमी टेप और किताब से आपको वाकई फैस पहुंचेगा, कल के प्रोग्राम में भी जरूर आईए, क्योंकि खुदा के कलाम में आपको बदलने की तासिर है, प्रोग्राम जरूर देखें, अब सारी मालूमत हासिल करें, और काम दोस्तों और वालदीन का, जिन्होंने इसे दुनिया भर में फैलाया, हम सब भूखे को खाना खिलाते हैं, घरीब को कपड़ा देते हैं, और इस तरहे मुल्क की खिदमत करते हैं, आप joycemyer.org पर विजिट करें, और अपनी इर्दजाई इबादत हमारे साथ बाटें, दे